Hello friends, INVESTFOREVER में आपका एक बार फिर से स्वागत है। और आज के दिन में ये पहली वीडियो है और इस वीडियो में हम बात करने वाले एक स्टॉक से रिलेटेड, जहां पर एक अगर हम बात करें ब्रेकआउट पे खड़ा हुआ है, ब्रेकआउट ऑलरेडी हो चुका है कह सकते हैं, बट यहाँ से काफ़ी अब जब से आईपीओ आया है, जब से स्टॉक्स आया है, केवल नीचे नीचे भाग रहा था और आज इसने अपने उस लेवल को क्रॉस करते हुए दिखाया है। तो शायद यहाँ से एक अच्छी खासी ग्रोथ नजर आ सकती है, बहुत अच्छा खासा ये शेयर भाग सकता है और काफी टाइम बाद मैं इस स्टॉक्स को कवर अप कर रहा हूँ। तो आइए वीडियो की तरफ आगे बढ़ते हैं, उस स्टॉक्स के बारे में जानते हैं। बट बिफोर that video में आगे बढ़े, रिक्वेस्ट करूंगा चैनल INVESTFOREVER को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट कर लीजिए, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि फौरन तौर पे इस तरीके की वीडियो आपको डेली बेसिस पे मिलते रहे। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करो और वीडियो को जितना हो सके लाइक कमेंट शेयर करें, क्योंकि बहुत मेहनत से आपके लिए वीडियो बनाई जाती है। और बाकी दूसरी वीडियोस को जाके देखिए, लाइक करें, कमेंट करें और सीखे। जितना सीखेंगे उतना पैसा फ्यूचर में बनेगा, याद रखिए, और ये अच्छे खासे पैसे आप मार्केट से कमा सकते हैं। तो आइए वीडियो की तरफ चलते हैं। तो जिस स्टॉक से रिलेटेड हम बातें कर रहे हैं उसका नाम बता देता हूँ, उसका नाम है ROLEX RINGS. ROLEX RINGS की अगर हम बात करें तो एक बेहतरीन ऑटो एंसिलरीज स्टॉक्स है और ऑटो एंसिलरी स्टॉक्स जिस तरीके से भाग रहे हैं वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। देखिए लास्ट ट्रेडिंग सेशन में ही लगभग 7.76% की यहाँ पर अच्छी खासी जंप देखी गई है। ओके, लगभग ऑल टाइम हाई पे शेयर ट्रेड कर रहा है। 29 नवंबर को ये शेयर लगभग नौ सौ चौरानवे रुपये पे नीचे आ गया था, उसके बाद से आज अच्छी खासी इसने जंप दिखाई और अच्छा खासा ये शेयर यहाँ पर भागा भी है। यहाँ पर देखेंगे कंपनी अच्छा का एक बार यहाँ पर रिजल्ट भी पेश कर चुकी है और लास्ट टाइम जब इसके रिजल्ट आए थे, I have already made a video and told you कि ये शेयर अच्छा खासा परफॉर्म करेगा, क्योंकि उसे टाइम देना पड़ेगा थोड़ा सा, बट अच्छा खासा शेयर है। 57 यहाँ पर आप देख सकते हैं 57.64% की होल्डिंग यहाँ पर प्रमोटर्स के पास और कोई भी शेयर यहाँ पर गिरवी नहीं है। ये एक अच्छा पॉजिटिव पॉइंट्स है। और यहाँ पर कुछ और पॉइंट्स यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं इस कंपनी के लगभग 41% की डिलीवरीज भी उठाती हुई हमें यहाँ पर दिखाई दी है। ROLEX RINGS के बारे में और भी बातें करें तो ROLEX RINGS करती क्या है, किस सेगमेंट में काम करती है, वो जानना बहुत जरूरी है। तो ROLEX RINGS की अगर हम बात, बात करेंगे तो lead manufacturing of forge forge and machine component in India and one of the top 5 forging companies. तो हम बात करें, देखिए फोर्जिंग, आपने आ, बात करी है सोना की, ओके, आपने बात करी है डिफरेंट डिफरेंट फोर्जिंग कंपनीज की, तो उसमें अगर बात करें ROLEX रिंग टॉप 5 कंपनीज में आती है। The company is a global supplier of hot rolled forge machine and bearing rings and automotive component of various segment of vehicles, industry machinery, wind turbines and railways. तो यहाँ पर अलग अलग कंपनी अलग अलग सेगमेंट के लिए अगर बात करें अलग अलग industry, vehicles as well as machinery, turbine, wind turbine, railways, अलग अलग उसके लिए यहाँ पर अपने अपने प्रोडक्ट्स यहाँ पर सेल आउट करती हुई दिखाई देती है। लीडिंग फोर्जिंग कंपनी टॉप 5 में आती हुई दिखाई देती है। यहाँ पर देखिए टू व्हीलर, यहाँ पर two wheeler commercial vehicles, electric vehicles में भी ये कंपनी काम करती हुई नजर आती है। मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज की बात करें तो यहाँ पर देख सकते हैं थ्री मैन्युफैक्चरिंग की फैसिलिटीज भी है। Revenue mix up, wide range of products, यहाँ पर इंटरनेशनल प्रेजेंस भी इस कंपनी की है। यहाँ पर देखिए 17 डिफरेंट कंपनीज में अपने अपने प्रोडक्ट्स को एक्सपोर्ट करते हैं और उधर से लगभग 46% की रेवेन्यू आती है। क्लाइंट बेस की बात करें तो काफी बेहतरीन यहाँ पर कंपनी है। और इसके अलावा companies and leading bearing manufacturing such as S R F India, Schaeffler Schaeffler as well as यहाँ पर बात करें शेफलर इंडिया, टिमकेन इंडिया, ये और टॉप टेन कस्टमर्स अकाउंट लगभग इनके जो टॉप टेन कस्टमर उससे ही एटी परसेंट के रेवेन्यू आते हुए दिखाई देते हैं। तो काफी बेहतरीन कंपनी है। कंपनी के बारे में आ, मैं स्टार्टिंग से ही कहता आ रहा हूँ कि कंपनी इस तरीके की जो बेहतरीन कंपनी होती है, हो सकता है कि थोड़े बहुत टाइम के लिए आपको नेगेटिव रिटर्न्स दे, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जब से आईपीओ आया था, आईपीओ आने के बाद एक अच्छी खासी गिरावट, उसके बाद भागा भी था और उसके बाद फिर दोबारा गिरावट होती हुई दिखाई दी और अभी इसने एक ब्रेकआउट होता हुआ दिखाई दिया और अच्छा खासा शेयर यहाँ पर भागता हुआ दिखाई दिया। कंपनी के बारे में और भी कुछ जानना है तो एक बार इनकी वेबसाइट पर जाइए, तो वेबसाइट पर जाएंगे तो आपको पता चलेगी जितने भी ये देखिए फोर व्हीलर में ये पूरा का पूरा system as well transmission component, यहाँ पर engine components as well as chassis component ये कंपनी बनाती हुई दिखाई देती है। और ये जितने भी प्रोडक्ट्स है फोर्जिंग के, ये कंपनी ही प्रिपेयर करती हुई दिखाई देती है। यहाँ पर इसके बारे में और भी बहुत कुछ जान सकते हैं। इलेक्ट्रिक व्हीकल्स आ रही है, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में कंपनी काम करती हुई दिखाई दे रही है। ओके, और काफी बेहतरीन कंपनी है। फैसिलिटीज कहाँ कहाँ पर है वो देख लीजिए, इनके प्रोडक्ट्स देख लीजिए, ये सारे के सारे इनके प्रोडक्ट्स है। We all पे करेंगे तो एक बार सारे के सारे प्रोडक्ट्स और दिखाई देंगे। और यहाँ पर देख सकते हैं ये जितने भी है गियरिंग, रिंग गियर, ये सारे प्रोडक्ट्स यही कंपनी बनाती हुई दिखाई देती है। यहाँ पर देख सकते हैं कंपनी प्रोडक्ट एप्लीकेशंस तो two wheeler, three wheeler, four wheeler industry, railway, off highway, earth moving, wind mill, textile जो कंपनी है उसमें इनके प्रोडक्ट्स यूज होते हैं। Electricals, defence, power, aerospace, marine as well as oil and nature gas. तो यहाँ सारे के सारे सेगमेंट जितने भी आज की डेट में भागते हुए दिखाई दे रहे हैं, सारी सेक्टर में ये अपने प्रोडक्ट्स को बेचती हुई दिखाई देती है। इसके अलावा मार्केट कैप की बात करें तो देखिए स्मॉल कैप कंपनी है, तो स्मॉल कैप कंपनी का यही होता है कि ये गिरती भी तेज है और उसी तरीके से भागती हुई भी तेज दिखाई देती है। आरओसी आरओई की बात करें तो 15 और 27% का आरओसी आरओई है और जो कि अच्छे खासा है, सही माना जाएंगे। 40 के आसपास की बात करें तो पी 40 के पी पे शेयर मिल रहा है और सैंतालीस परसेंट का डेट है, ज़्यादा डेट भी नहीं है, कोई प्लेजिंग नहीं है और शेयर ने इस टाइम इसने ऑल टाइम हाई बनाया है, जो कि अच्छी खासी एक बात है। यहाँ पर और कुछ पॉइंट्स की बात करेंगे तो देखिए लास्ट क्वार्टर के जब रिजल्ट आए थे, मैंने आपको बताया था कि हाईएस्ट एवर रिजल्ट आते हुए दिखाई दे रहे हैं, हाईएस्ट एवर सेल्स आती हुई दिखाई दे रही है, जितना भी हमारे पास डेटा था। नेट प्रॉफिट की बात करें वो हाईएस्ट एवर नहीं था, but still company yearly quarterly base पे हाईएस्ट एवर यहाँ पर अपने आप को प्रोड्यूस यहाँ पर अच्छे खासे रिजल्ट पेश कर रही थी, नेट प्रॉफिट प्रेजेंट कर रही थी। तो ऑब्वियस सी बात है ये शेयर को फिर भागना ही था। <coughs> इसमें होता क्या है, इसमें थोड़ा सा टाइम लगता है, बट चीजें ऊपर जाती हुई दिखाई देती हैं।
ईयरली बेसिस पे बात करेंगे, यहाँ पर देख सकते हैं ईयरली बेसिस पे कंपनी की एक अच्छी खासी, ऐसा नहीं है कि यहाँ पर ग्रोथ केवल पैंडमिक से, पैंडमिक में आती हुई दिखाई दी। पैंडमिक से पहले कंपनी देखिए एक अच्छा खासा चल रही थी और अभी दोबारा कंपनी अच्छा खासा परफॉर्म करके दिखाएगी, ये जो कि मुझे लगता ही है। इस बार इसके रिजल्ट आने वाले हैं, जब भी इसके रिजल्ट आएंगे तो एक बार इसके रिजल्ट की तरफ गौर फरमाइएगा, तब देखिएगा कि ये शेयर अच्छा खासा आपको दोबारा भागता हुआ दिखाई देगा। यहाँ पर अच्छी खासी ग्रोथ इससे पहले भी दिखाई है कंपनी ने। रिजर्व्स की बात करें, कंपनी के रिजर्व्स देखिए अच्छे खासे रिजर्व्स हर बार हर साल बढ़े हैं। बोरोइंग की बात करें, इनकी बोरोइंग देखिए किस तरीके से 600 करोड़ की बोरोइंग 225 रह गई है। रिजर्व जो घाटे में एक कंपनी थी वो यहाँ पर प्रॉफिट दिखा रही है। वर्किंग प्रोग्रेस में 22 करोड़ रुपए कैश अच्छा खासा है, यहाँ पर कैश देख सकते हैं 19 करोड़ का कैश पड़ा है और जो भी पैसा आता है बुक में दिखाई देता है। आरओसी यहाँ पर अच्छी खासी है। प्रमोटर्स की होल्डिंग एज it is बनी हुई है लगभग 57.64। एफआईज ने अपनी होल्डिंग रख रखी है 3.5% की। डीआईज की बात करें, उन्होंने अपनी हिस्सेदारी इस पर्टिकुलर क्वार्टर में बढ़ाई है, याद रखिए उन्होंने हिस्सेदारी बढ़ाई है तभी ये शेयर भाग रहा है। पब्लिक की बात करें तो पब्लिक के पास हिस्सेदारी कम हुई है, ओके, और यहाँ पर अच्छी खासी यहाँ पर 12 दिखा नहीं रहा है, बट यहाँ पर मुझे लगता है कि ये एज it is बना हुआ होगा, तो इसे यहाँ पर देखिए तो थोड़ी बहुत हिस्सेदारी ही यहाँ पर पब्लिक के पास नजर आती है, ज्यादा हिस्सेदारी भी नहीं है। अब बात कर लेते हैं ROLEX RINGS के चार्ट की तरफ, तो एक बार यहाँ पर देख लेते हैं। <coughs> सॉरी, तो ROLEX RINGS का चार्ट आपके सामने यहाँ पर प्रस्तुत है। अगर यहाँ पर देखें तो यहाँ पर देख सकते हैं शेयर, तो शेयर ने देखिए यहाँ पर अपना ऑल टाइम हाई यहाँ पर लास्ट ट्रेडिंग सेशन में बनाया था, लगभग 6-7% अभी भी यहाँ पर ऊपर चल रहा है और इसने यहाँ पर ब्रेकआउट देता हुआ दिखाई दिया था। 1200 यहाँ पर जो इसने हाई बनाया था बारह सौ तिरसठ रुपए का, जहाँ पर इसने उस दिन ही बनाया था जिस दिन आईपीओ आया था। उसके बाद लगातार गिरावट, फिर ऊपर गया था, फिर नीचे आया था, फिर ऊपर जाता हुआ दिखाई दे रहा है और यहाँ पर ब्रेकआउट दिखा दिया है इसने और ये ब्रेकआउट इसे एक अच्छे खासे लेवल पर ले जाता हुआ दिखाई दे रहा है। स्टॉप लॉस की बात करें, देखिए जब ऊपर चली जाती है चीजें मतलब खरीदने में कोई मजे वाली बात नहीं है, चीजें हमेशा नीचे नीचे ही खरीदनी चाहिए, इस तभी आप स्विंग ट्रेड का फायदा उठा सकेंगे, तभी आप शेयर, शेयर को नीचे लेके low high buy, buy low and sell high कर पाएंगे और जो, जो हमारा फार्मूला STOCK MARKET का रहता ही है, तो उसे फॉलो करने के लिए चीजें हमेशा नीचे लेनी होती है। अब ऊपर के लेवल पर आप अगर आपने ले रखी है तो इसमें आप क्या कर सकते हैं, अ, अभी रैली को एंजॉय करिए, ओके। मेरे ख्याल से ये रैली और आगे बढ़ती हुई दिखाई देगी। क्यों? क्योंकि एक अच्छा खासा ब्रेकआउट और वो भी काफी टाइम बाद, अगर हम बात करें अगस्त से, अब यहाँ पर ये ब्रेकआउट होता हुआ दिखाई दिया है 5-6 महीने बाद। ऑटो के एंसिलरी जितने भी स्टॉक्स है अच्छे खासे परफॉर्म कर रहे हैं, तो ये एक अच्छा खासा आपके लिए ये शेयर अच्छा खासा यहाँ पर परफॉर्म कर सकता है। और जब तक रिजल्ट नहीं आ रहे एटलीस्ट तब तक तो ये शेयर अच्छा खासा 100 200 300 रुपए तक भागता हुआ दिखाई दे रहा है। बट एक बार रिजल्ट आ जाएंगे, रिजल्ट किस तरीके से आएंगे वो देख लीजिएगा, और रिजल्ट आने के बाद ये शेयर अगर रिजल्ट अच्छे आते हैं तो और यहाँ पर धूम मचाता हुआ दिखाई देगा। और मुझे लग रहा है रिजल्ट अच्छे आने ही है, तो यहाँ पर तो इस शेयर की तरफ नजरें बना सकते हैं। बट स्टिल यहाँ पर स्टॉप लॉस को भी अपने याद रखिएगा, स्टॉप लॉस लगा के काम करना है अगर ब्रेकआउट को प्ले करना है, अदरवाइज रिजल्ट का वेट करिए। वीडियो अच्छी लगे लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना, जितना हो सके सब्सक्राइब करना चैनल को। Thank you so much, God bless.